जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग भारत का राज व्यवस्था पढ़ रहे थे और जिसके अंतर्गत भारतीय संविधान के भाग तीन को आज हम पढ़ने वाले हैं, जिसके अंतर्गत आता है हमारा मौलिक अधिकार, जिसको हम फंडामेंटल राइट्स भी कहते हैं। मूल अधिकार को हम मौलिक अधिकार भी कहते हैं। अब इसके बारे में कुछ फैक्ट है उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले है कि ये मौलिक अधिकार जो है हमारे भारतीय संविधान में ये लिया कहाँ से गया, तो जो इसका कॉन्सेप्ट है वो हमारे हमें जो है यूएसए के संविधान से जो है लिया गया। कहाँ के? यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका से। इसका जो कॉन्सेप्ट है किसका, मौलिक अधिकार का, वो कहाँ से लिया गया? अमेरिका से। अब देखते हैं ये जो हमारा मूल अधिकार है यह जो है बाध्य योग है और बाध्यकारी है। बाध्यकारी इसलिए है कि गवर्नमेंट इसको कभी भी हटा नहीं सकते, इसको लागू करना ही करना है। दूसरा बाध्य योग इसलिए है क्योंकि कोर्ट जो है इसके आधार पर अपना फैसला सुना सकती है। अब आगे देखते हैं, टोटल जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं वो हैं छः फंडामेंटल राइट्स, छः हमारे मौलिक अधिकार हैं। सबसे पहला जो है वो समानता का अधिकार है, जो अनुच्छेद चौदह से अनुच्छेद अट्ठारह तक प्रदान किया जाता है। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, जो आर्टिकल उन्नीस से आर्टिकल बाईस तक दिया गया है। तीसरा है हमारा वो है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जो आर्टिकल तेईस और आर्टिकल चौबीस में दिया गया है। उसके बाद हमारा आता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस तक दिया गया है। उसके बाद आता है शैक्षणिक एवं सांस्कृतिक अधिकार, ये हमारा आता है अनुच्छेद उनतीस और तीस। लास्ट में आता है हमारा संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो हमारा आता है अनुच्छेद बत्तीस में। टोटल हमारे कितने हो गए? तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंडामेंटल राइट्स या छः मौलिक अधिकार हैं। अनुच्छेद बत्तीस को डॉक्टर भीमराव जो अंबेडकर थे, इन्होंने संविधान की जो है आत्मा और हृदय माना है। किसको? अनुच्छेद बत्तीस को। शुरुआत में हमारे संविधान में टोटल सात फंडामेंटल राइट्स थे। बाद में चौवालीसवां संविधान संशोधन जो जनता पार्टी ने किया था, जो कब हुआ था? उन्नीस सौ अठहत्तर में।
चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जो है, जो राइट टू प्रॉपर्टी था, इसको हटा करके लीगल राइट बनाया गया, जो अनुच्छेद 300 के ए में रखा गया। ये हम लोग बाद में पढ़ेंगे, अभी हमने ऊपर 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 एक व्यू बता दिया आपको। फिर देख लेते हैं जो हमारे फंडामेंटल राइट्स है, इसमें एक बार संशोधन करके छियासीवां संविधान संशोधन जो कब किया गया था, 2002 में किया गया था। इसमें जो है अनुच्छेद 21 का ए जोड़ा गया था, जो है राइट टू एजुकेशन। और इसमें कहा गया है कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को जो है फ्री और कंपलसरी शिक्षा जो है गवर्नमेंट स्कूल में दी जाएगी। किसमें? अनुच्छेद 21 के ए के तहत। ये भी हमारा फंडामेंटल राइट्स है। अब देखते हैं एक और फैक्ट वाली चीज़ है कि कुछ अनुच्छेद ऐसे हैं फंडामेंटल राइट्स में जो केवल और केवल भारतीय नागरिकों के लिए दी जाती है, भारतीय नागरिकों के लिए दिया गया है। वो कौन-कौन से हैं? वो है अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 16, अनुच्छेद 18 का 2, फिर आता है अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 29 और 30। इतने अनुच्छेद ऐसे हैं जो केवल भारतीय नागरिकों को प्रदान किया जाता है। बाकी जो है भारतीयों को भी दिया जाता है और अदर लोगों को जो विदेशी आते हैं उनको भी दिया जाता है। लेकिन ये छह फंडामेंटल राइट्स हैं, छह फंडामेंटल नहीं, फंडामेंटल राइट्स के छह अनुच्छेद हैं जो केवल और केवल भारतीय नागरिकों को दिया जाता है। अब आगे हम लोग देखते हैं तो हम लोग देखते हैं आर्टिकल या अनुच्छेद 12। इसमें क्या दिया गया? तो इसमें परिभाषा दिया गया। परिभाषा किसका दिया गया? तो राज्य की परिभाषा दिया गया है, राज्य की परिभाषा। अच्छा देखना, आर्टिकल 12 में और आर्टिकल 36 में जो राज्य की परिभाषा है वो सेम है, लेकिन जो आर्टिकल एक सौ बावन में राज्य की परिभाषा दिया गया है, एक सौ बावन में और अनुच्छेद 1 में, अनुच्छेद एक सौ बावन और अनुच्छेद 1 में जो राज्य की परिभाषा दिया गया है यह दोनों सेम है। लेकिन जो अनुच्छेद एक सौ बावन या अनुच्छेद 1 में जो राज्य की परिभाषा दिया गया है वो अनुच्छेद 12 और अनुच्छेद 36 से अलग है, वो दोनों मैच नहीं खाते। तो अनुच्छेद 12 और अनुच्छेद 36 के जो राज्य की परिभाषा है वो दोनों कॉमन है। तो चलिए देखते हैं कि अनुच्छेद 12 में क्या कहा गया है।
कह रहा इस भाग में जब तक कि संदर्भ या अन्यथा अपेक्षित न हो, राज्य के अंतर्गत भारत भारत की सरकार और सांसद और राज्यों में से प्रत्येक राज्य की सरकार और विधानमंडल तथा भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर या भारत सरकार के नियंत्रण के अधीन सभी स्थानीय और अन्य प्राधिकारी। बस इतना ही जो है हमारे संविधान में कहा गया। अब इसका आप क्या मतलब निकाल सकते हैं, ये समय समय पर जो है हमारे सुप्रीम कोर्ट द्वारा बताया जाता है या समय समय पर हमारे जो है संसद द्वारा जो है इसमें संशोधन किया जाता है। अब देख लो, इसका मतलब ये है, इसका मतलब साफ साफ ये है कि कौन कौन जो है वह राज्य माना जाएगा। कहते हैं ना कि आप स्टेट हो गए हो, तो वही स्टेट, कौन कौन स्टेट माने जाएँगे। तो सबसे पहले यूनियन गवर्नमेंट देखना, अब इसको पढ़ के हमें समझ में नहीं आएगा। ये हमने जो है विधि मंत्रालय के वेबसाइट से जो है भारत का संविधान उठाया है। ये भारत सरकार का जो ऑफिशियल साइट है विधि मंत्रालय का, उससे उठाया है, तो ये गलत नहीं हो सकता, लेकिन इसमें संविधान में इतना ही दिया गया है। अब इसको हम कैसे जो है इसको समझाते हैं या फिर इसको कैसे जो है हम कह सकते हैं डेरिवेट करते हैं। समय समय पर जो है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट भी जो है इसमें नए नए बदलाव करती है। तो इसको देखते हैं हम लोग कौन कौन जो है राज्य के अंतर्गत माने जाएँगे। तो सबसे पहले union government, union government UG, इसके अंतर्गत आता है जो हमारे यूनियन एग्जीक्यूटिव हैं जिसको केंद्रीय कार्यपालिका बोलते हैं, और यूनियन लेजिस्लेटिव है जिसको केंद्रीय विधायिका बोलते हैं। तो दो लोग आते हैं, कौन कौन, विधायिका और कार्यपालिका। उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट आती है, यहाँ का भी विधायिका कार्यपालिका। फिर स्थानीय प्राधिकरण आता है जिसको लोकल गवर्नमेंट बोलते हैं, इनको भी जो है हम राज्य बोलते हैं। जो कहते हैं ना कभी बात बात पे कि बहुत बड़ा स्टेट हो गए हो अपने आप में, तो वही स्टेट है ये। तो हमने क्या बताया, union government, state government, local government जिसको स्थानीय प्राधिकरण बोलते हैं। उसके बाद आता है गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ या सरकारी प्राधिकरण, जिसमें हमारी एलआईसी भी आता है, यूपीएससी भी आता है, यूपीपीसीएस भी आता है, सेल भी आता है। ये हम आपको एग्जाम्पल बता रहे हैं। ओएनजीसी भी आता है, सीएसआईआर भी आता है, आईएफसी भी आता है, सरकारी बैंक इत्यादि आते हैं जैसे आरबीआई वगैरह। उसके बाद सीबीएसई भी आता है। ये सभी अपने आप में स्टेट हैं क्योंकि ये कानून बना सकते हैं और इनका कानून जो है इस फील्ड में फॉलो करना ही पड़ता है, तो इसीलिए ये स्टेट हैं। अब बात आती है जो हमारे हाई कोर्ट हैं और सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है, क्या ये भी स्टेट होते हैं? क्योंकि ये तो न्यायपालिका है, ये तो सरकार से एकदम अलग होती हैं। तो देखना, जब हाई सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो है एडमिनिस्ट्रेशन का काम करती है, तब वह जो है स्टेट मानी जाती है, स्टेट मानी जाती है। कब? जब वह एडमिनिस्ट्रेटिव काम करती है। लेकिन जब वह जुडिशियल काम करती है, जुडिशियल काम करती है, जब वह जुडिशियल काम करती है तब वह स्टेट नहीं मानी जाती है। कौन? हमारा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। जब एडमिनिस्ट्रेटिव काम करेगी तब वह स्टेट मानी जाएगी, और जब वह जुडिशियल काम करेगी तब वो स्टेट नहीं मानी जाएगी। तो ये रहा हमारा राज्य की परिभाषा। अब देखते हैं अनुच्छेद तेरह में, अनुच्छेद तेरह देखते हैं, जिसमें कह रहा है मूल अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां। अब देखना, ये जो संविधान में दिया गया है ये लंबा चौड़ा फेंका गया है। अब इसका शॉर्टकट में हम लोग देखते हैं। तेरह का जो पहला कह रहा है, तेरह का जो पहला कह रहा है उसका क्या मतलब है? कह रहा है पूर्व संवैधानिक विधियां। कह रहा है सपोज करो एक दिन संविधान बना और उसमें जो है फंडामेंटल राइट्स दिया गया, ये हमारा संविधान किसी दिन एक दीवार कितना बन गया। इसके पहले भी कोई कानून बना होगा ना, जो हमारे संविधान में दिए गए मौलिक अधिकारों को प्रभावित कर रहा होगा। जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ उसके पहले कोई बना होगा ना, तो कह रहा है यही जो पहले बना है, जिसको पूर्व संवैधानिक विधियाँ कहते हैं, जितना भी ये हमारे फंडामेंटल राइट्स को प्रभावित कर रहा है उतना ये शून्य हो जाएगा। आए समझ में? शून्य हो जाएगा। अब देखना दूसरा क्या कह रहा है, ये संविधान बना एक दीवार की तरह, हो सकता है संविधान बनने के बाद में कोई विधि बने जो हमारे फंडामेंटल राइट्स को प्रभावित करे, संविधान में दिए गए फंडामेंटल राइट्स को, हमारे संविधान में दिए गए मौलिक अधिकार को ये प्रभावित कर रहा है, तो ये भी क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। कोई भी, कोई भी कानून अगर बनाया जाता है जो भी हमारे फंडामेंटल राइट्स को प्रभावित कर रहा है, तो जितना पार्ट वो प्रभावित कर रहा है उतना पार्ट हमारा शून्य हो जाएगा। पहला क्या था? पूर्व संवैधानिक विधियां। दूसरा क्या था? संविधान पश्चात विधियां। अब तीसरा क्या कह रहा है? तीसरा में विधि का अर्थ बता रहा है। तेरह का जो तीसरा है इसमें विधि का अर्थ बता रहा है कि विधि का मतलब क्या होगा, ये क्या होगा जिसे कानून हम कहेंगे। तो उसमें बता रहा है कोई भी ऑर्डर, कोई भी संशोधन, कोई भी रूल, कोई भी रेगुलेशन, कोई भी एक्शन, कोई भी ऑर्डिनेंस, कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी प्रथा, ये सब देखना दिया हुआ है। कोई भी अध्यादेश, कोई भी आदेश, कोई भी उपविधि, कोई भी नियम, विनियम, अधिसूचना, रूढ़ी, प्रथा, ये सभी क्या होंगे? विधि होंगे। और प्रवृत्त विधि क्या होगा? कह रहा है इसके अंतर्गत भारत के राज्य क्षेत्र में किसी विधानमंडल या अन्य सक्षम प्राधिकारी द्वारा इस संविधान के प्रारंभ के पहले पारित या बनाई गई विधि है जो पहले ही क्या निरसित नहीं कर दी गई, मतलब पहले इसको हटाया नहीं गया, चाहे ऐसी कोई भी विधि या उसका कोई भी भाग उस समय पूर्णता या विशिष्ट क्षेत्र में प्रवर्तन नहीं है।
आया समझ में? कह रहा है जब भी हमारा फंडामेंटल राइट्स बना, जब भी हमारा संविधान बना, अगर कोई ऐसी विधि चली आ रही है जिसको हटाया नहीं गया तो वह प्रभावित नहीं होगा उस क्षेत्र में, उतना जो क्षेत्र है उसका। ये हमारा तेरह का खा कह रहा है और तेरह का जो का है वो विधि के बारे में बता रहा है। ये था हमारा अनुच्छेद तेरह। आगे कह रहा है एक संशोधन करके कि इस अनुच्छेद में कोई भी बात अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ जो संविधान संशोधन के तहत आता है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ जो है इससे संविधान संशोधन किया जाता है, के अधीन किए गए संविधान में किसी संशोधन को लागू नहीं होगी। इनका कहने का मतलब क्या है कि अगर हम नॉर्मली कोई विधि बनाते हैं, कोई ऑर्डर पेश करते हैं, कोई ऑर्डिनेंस लेके आते हैं, कोई नोटिफिकेशन लेके आते हैं, कोई एक्शन लेके आते हैं, कोई रेगुलेशन लेके आते हैं, कोई रूल लगाते हैं, तो वह तो नहीं माना जाएगा। लेकिन हम अनुच्छेद अगर तीन सौ अड़सठ के द्वारा संशोधन करते हैं तो वह विधि के अंतर्गत नहीं आएगा। आया समझ में? ये था हमारा तेरह का तीन और ये हमारा था तेरह का चार। अब कहा गया कि कुछ फैक्ट वाली बात है, इसको देख लेते हैं कि क्या हमारा मौलिक अधिकार जो है उसमें संशोधन किया जा सकता है, उसमें अमेंडमेंट किया जा सकता है। तो देख लेते हैं। जमींदारी उन्मूलन कानून था जिसको लैंड रिफॉर्म बोला जाता है, अनुच्छेद इकतीस के तहत। पहले राइट टू प्रॉपर्टी था। First first constitution amendment act के तहत जो कब हुआ था, उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। इसको नाइन्थ शेड्यूल में जोड़ा गया और साथ ही साथ जो है अनुच्छेद इकतीस का ए और अनुच्छेद इकतीस का बी भी जोड़ा गया। ये दोनों किससे थे? लैंड रिफॉर्म से संबंधित थे। तो किया गया ना संशोधन। दूसरा, अच्छा, अनुच्छेद जो इकतीस का ए जोड़ा गया था उसको देख लेते हैं। तो इसमें कहा गया कि लोक कल्याण से जुड़ी कानून को लैंड रिफॉर्म अगर किया जाता है तो सुप्रीम कोर्ट उसे खारिज नहीं कर सकती है।
और साथ ही साथ कहा गया कि अगर इसको लोक कल्याण के से जुड़ी कोई भी कानून मतलब कोई भी लैंड रिफॉर्म किया जाता है तो इसको जो है अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद उन्नीस के आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती। किसके? अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद उन्नीस के आधार पे। ये किसमें कहा गया? तो अनुच्छेद इकतीस के ए में कहा गया। हम ये बता रहे हैं कि हमारा संविधान जो है संशोधन योग्य है कि नहीं है, वो हम दिखा रहे हैं आपको कि संशोधन कैसे कैसे हुआ। फिर इकतीस का बी जोड़ा गया पहला संविधान संशोधन द्वारा ही। इसमें कहा गया कि सरकार द्वारा बनाए गए कानून को अगर शेड्यूल नाइन में डाला जाता है तो उसको जो है सुप्रीम कोर्ट जो है रिव्यू नहीं कर सकती। या सरल शब्दों में समझें, कह रहा अनुसूची नौ जो है इसमें जो भी कानून डाला जाता है तो वह मौलिक अधिकारों के आधार पर चुनौती नहीं दिया जा सकता। या इकतीस के बी जो है में डाला गया संशोधन करके। ये था हमारा अनुच्छेद बारह और अनुच्छेद तेरह। और हमने पढ़ा कि हमारा मौलिक अधिकार जो है संशोधन के योग्य है। अब कल हम लोग देखेंगे कुछ केसेस हैं जो हमारे फंडामेंटल राइट्स से जुड़े हुए हैं, उसको देखेंगे। यही कि संविधान संशोधन किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता है, कि हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं इनका संशोधन किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता है, विधि का अर्थ क्या होता है, ये सब हम लोग कल देखेंगे। जितने भी केसेस हैं वो कल एक साथ देख लेंगे। आज हम लोग।